नमस्कार, मैं हूं उपेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं NBC 24। NITISH KUMAR कानून को लेकर काफ़ी सख्त माने जाते हैं। बिहार में सुशासन बाबू की सरकार है और विकास पुरुष के भी नाम से जाने जाते हैं। मैं आपको बता दूं कि बिहार में 2005 से NITISH KUMAR की सरकार है और लगातार विकास करते रहे हैं। 2015 से बिहार में पूर्ण रूप से शराब को बंद कर दिया गया है। इसको लेकर विपक्ष हमेशा से सवाल उठाते रहे हैं। कांग्रेस विधायक दल के नेता जो अजीत शर्मा है, पूर्ण रूप से जिस तरह से बिहार में शराब बंद है उसको लेकर सवाल खड़ा किए हैं, यानी बिहार में शराब को फिर से चालू कराने की मांग की है। उसी पर ट्वीट करते हुए JDU के जो एमएलसी हैं Neeraj Kumar, कहा कि जिस समय अजीत शर्मा शपथ ले रहे थे उस समय शराबबंदी का समर्थन कर रहे थे, अब शराबबंदी के खिलाफ हैं और आवाज़ उठा रहे हैं। Neeraj Kumar ने जो कुछ कहा आप उनकी तस्वीरों में देख सकते हैं कि एक तरफ जो JDU चाह रही है कि बिहार में पूर्ण रूप से शराब बंद हो, वही विपक्ष लगातार सवाल खड़ा कर रहे हैं कि शराब को चालू कर दिया जाए। लेकिन जिस तरह से Neeraj Kumar ट्वीट करके जो अजीत शर्मा पे सवाल खड़ा कर रहे हैं कि अजीत शर्मा शपथ ग्रहण के समय इस समर्थन में थे और उसके बाद में शराब को चालू करने की मांग उठा रहे हैं, तो Neeraj Kumar ने क्या कुछ कहा आप तस्वीरों में देख सकते हैं और सुनिए Neeraj Kumar की बातों को।
साक्षात उदाहरण है कांग्रेस के राजनीतिक दिवालियापन का। कांग्रेस विधायक दल के नेता शराबबंदी को समाप्त किए जाने की बात कर रहे हैं और पार्टी का सदस्यता लेने का पूर्व शर्त है कि मैं अपने आप को नशीले पेयों से दूर रखूंगा। कैसा नजारा है! क्या बगैर सदस्यता दिलाए हुए कांग्रेस पार्टी का अजीत शर्मा जी को विधायक दल का नेता बना दिया गया, या कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्षा सोनिया गांधी जी को क्या उनकी राजनीति में औकात बता रहे हैं कि सदस्यता लेने का जो भी पूर्व शर्त रहे, हम शराबियों के पक्ष में खड़े रहेंगे।
तो ऐसे तमाम खबरें देखने के लिए आप देखते रहें NBC 24।
NBC 24, सच की ताकत।